चार शताब्दियों पहले कुछ मुट्ठी भर अंग्रेज भारत आए। मामूली सी पूंजी लेकर वे भारत आए थे। धीरे धीरे करके उन्होंने अपने पांव जमाए और इतने विशाल ब्रिटिश राज की स्थापना की जो कि बरसों तक चला। अभी तक भारत के इतिहास में ऐसा ही हुआ है कि पैसा, पूंजी हमेशा बाहर से भारत में आई है, चाहे उस युग में हो या आज के युग में एफआईआई का निवेश हो, पैसा हमेशा बाहर से भारत में आता है। लेकिन अब पासे पलट गए हैं, यह नया भारत है। और अब देखिए धीरे धीरे साधारण भारतीय निवेशक भी विदेशी बाजारों में निवेश करने लगे हैं और यह है आने वाले दशक की सबसे बड़ी फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी। क्यों आपको इस अपॉर्चुनिटी को जल्दी समझना है, पूरी तरह समझना है और इसका फायदा उठाना है, ये आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। फिर चाहे आप विदेश में निवेश करें या न करें, इसको समझना आपके लिए बेहद जरूरी है। तो आज के वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, जय श्री राम। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि चाहे आप यूएस मार्केट्स में निवेश करें या नहीं करें, आपके लिए यूएस मार्केट्स पर एक पैनी नजर रखना बेहद जरूरी है। फिर चाहे आप एक छोटे से निवेशक हों या एक ऑप्शन ट्रेडर हों या एक बड़े portfolio इन्वेस्टर हों, जरूरी है कि आप यूएस मार्केट्स को बड़ी करीबी से देखते रहें। न केवल यूएस मार्केट के इंडाइसेस जैसे कि Dow Jones Industrial Average, Nasdaq, Russell 1000, S and P 500, बल्कि यूएस मार्केट्स के जो बड़े शेयर्स हैं, जो इंपॉर्टेंट शेयर्स हैं, इनको लगातार इनके चार्ट्स आपको देखते रहना है। तो देखिए, अनेकों बार मैंने ऑब्जर्व किया है, मैंने पाया है कि जो संकेत हमारे अपने चार्ट्स पर बहुत बाद में आते हैं, वो कई बार यूएस मार्केट के चार्ट्स पर, वहां के बड़े शेयर्स के चार्ट्स पर बहुत पहले ही आ जाते हैं। मुझे याद आता है कि 2008 में जब भीषण गिरावट पूरी दुनिया में आई, हमारे मार्केट्स में भी आई, यूएस मार्केट में गिरावट की शुरुआत सितंबर 2007 में ही हो गई थी। पहले ही ब्रेकडाउन हो गए थे, तमाम चार्ट्स पर सेल के संकेत आ गए थे, जबकि हमारे बाजार में सेल के संकेत जनवरी 2008 में जाकर के आए और तब तक काफी नुकसान हो चुका था। तो मेरी इस बात को गांठ बांध लीजिए। मान लीजिए आप आईटी स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप टीसीएस में निवेश करना चाहते हैं, सबसे पहला काम आपको यह करना है कि एक्सेंचर का चार्ट देखना है जो कि नैस्डैक पर लिस्टेड है।
कॉग्निसेंट का चार्ट देखना है, माइक्रोसॉफ्ट का चार्ट देखना है और उसके बाद जाकर टीसीएस, माइंडट्री और मैस्टेक का चार्ट देखना है। यानी कि विदेशी Stocks का चार्ट सबसे पहले देखा जाना चाहिए। इससे आपको पता लगता है कि ग्लोबल ट्रेंड इस इंडस्ट्री का क्या है और यह जाने बिना अगर आप निवेश कर रहे हैं तो कभी भारी चोट खा सकते। तो देखिए, ये बात तो साफ है कि हम सभी को यूएस मार्केट के चार्ट्स देखने पड़ेंगे, फिर चाहे हम उसमें पैसा लगाएं या न लगाएं। लेकिन एक बहुत बड़ा अवसर हमारे सामने है और यूएस मार्केट के शेयर्स में निवेश करना बहुत ही हितकारी, फायदेमंद हो सकता है। इसकी देखिए कई सारी वजह हैं, आइए समझते हैं। देखिए, सबसे बड़ी वजह है कि लगातार पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं कि रुपया डॉलर के मुकाबले लगातार कमजोर होता जा रहा है। देखिए, जैसे 2010-11 में रुपया करीबन 46 से लेकर के उनचास रुपए के बीच में ट्रेड करता था। आज आप जानते हैं कि रुपया तिहत्तर रुपए से पचहत्तर रुपए के आसपास डॉलर के मुकाबले ट्रेड करता है, यानी कि एक बड़ा इजाफा हमने डॉलर की कीमतों में देखा है। तो देखिए, अगर आप इसे परसेंटेज टर्म्स में देखते हैं तो पिछले 10 सालों में 4 से 5% की गिरावट लगातार रुपए में डॉलर के बनिस्बत हुई है और ये जो ट्रेंड है ये बरसों पुराना है। तो देखिए, इसका मतलब ये हुआ कि लगातार डॉलर मजबूत होता रहा है और रुपए में कमजोरी आई है और इसका मतलब यह है कि आपको 5% का रिटर्न लगातार मिलता रहा है अगर आपका पैसा डॉलर या डॉलर की शक्ल में किसी एसेट में हो। तो पहली बड़ी वजह यूएस बाजारों में निवेश के बारे में सोचने की यह है कि आपको ये जो लगातार रुपए की, अ, मूल्य में कमी आ रही है, इसका सीधा फायदा होगा अगर आप यूएस बाजार के शेयर्स में निवेश करते हैं। तो देखिए, यूएस मार्केट में एक नया फीचर आया है जिसको कहते हैं Fractional shares, और इसके बारे में मैं आपको बड़ा बताता हूं, बड़ा ही दिलचस्प आइडिया है। देखिए, मान लीजिए आप ठान लेते हैं कि मैं वॉरेन बफेट की कंपनी में निवेश करूंगा। वॉरेन बफेट की कंपनी का नाम है बर्कशायर हैथवे, और आप अनुमान लगाइए कि बर्कशायर हैथवे के एक शेयर की कितनी कीमत होगी। हमें एमआरएफ का भाव ही ज्यादा लगता है कि एमआरएफ नब्बे हजार रुपए का एक शेयर है, बहुत महंगा है। बर्कशायर हैथवे का एक शेयर 4 लाख डॉलर से अधिक मूल्य का है, यानी कि रुपए में देखें तो 3 करोड़ रुपए से ऊपर का एक शेयर मिलता है बर्कशायर हैथवे का।
अब देखिए, मान लीजिए आपके पास तीन करोड़ रुपया नहीं है, यानी कि आप पूरा शेयर खरीदने की ताकत नहीं रखते हैं, तो आप उस शेयर का एक अंश भी खरीद सकते हैं और इसको कहते हैं Fractional शेयर। मान लीजिए आप कहते हैं भाई मुझे एक हजार डॉलर का शेयर खरीदना है बर्कशायर हैथवे का, तो वो भी मुमकिन हो जाता है। आपको बर्कशायर हैथवे के कुल शेयर का एक हिस्सा मिल जाता है जिसका मूल्य एक हजार डॉलर का होगा। तो देखिए, बड़ा ही पावरफुल कॉन्सेप्ट है ये Fractional शेयर्स का। अगर ये हमारे अपने बाजार में लागू हो जाए तो कितना ही अच्छा हो। कितने सारे शेयर्स रिटेल निवेशक इस वजह से नहीं ले पाते कि उन शेयर्स को खरीदने के पैसे उनके पास पर्याप्त नहीं होते, एक या दो शेयर भी उनके पैसों में पूरे नहीं आते। लेकिन देखिए, अगर फ्रैक्शंस में खरीद पाना मुमकिन हो तो हर व्यक्ति टॉप क्वालिटी के शेयर ही खरीदना पसंद करेगा। तो देखिए, ये सुविधा आपको यूएस मार्केट्स में उपलब्ध है और इसको कहते हैं Fractional शेयर्स। तो देखिए, कई सारी वजह हैं कि हमें यूएस मार्केट को संजीदगी से समझने की जरूरत है। रोज सवेरे जब आप चार्ट्स देख रहे हो या शाम को अगर चार्ट्स देखते हो तो यूएस मार्केट के सबसे मेजर Stocks की सूची बना लें और रोजाना उन चार्ट्स को जरूर मॉनिटर कीजिएगा और आप पाएंगे कि आपकी अपनी ट्रेडिंग में इसका बड़ा भारी और सकारात्मक फर्क पड़ेगा। और देखिए, यूएस मार्केट्स में इन्वेस्ट करना बहुत ही आसान हो गया है, बहुत सारे विकल्प हैं। देखिए, एक इनडायरेक्ट तरीका है कि आप यूएस मार्केट के म्यूचुअल फंड्स में निवेश कर सकते हैं। जैसे देखिए, मोतीलाल का एक फंड है, फ्रैंकलिन का है, नेम इंडिया का है, तो इस तरह के किसी म्यूचुअल फंड के रास्ते भी आप यूएस मार्केट में निवेश कर सकते हैं। लेकिन एक बहुत ही बेहतरीन तरीका यूएस मार्केट में निवेश करने का है INDmoney app. INDmoney app एक बहुत ही सुविधाजनक एप्लीकेशन है जिसके जरिए आप घर बैठे यूएस मार्केट के शेयर्स में निवेश कर सकते हैं। तो देखिए, बड़ी ही सुविधाजनक एप्लीकेशन है जिसके जरिए आप घर बैठे यूएस मार्केट में ट्रेडिंग कर सकते हैं। पैंतालीस सौ से ज्यादा यूएस मार्केट के शेयर्स में कारोबार करने की इस ऐप में सुविधा है। तो देखिए, बड़ी आसानी से आप अपना पैसा डाल सकते हैं, निकाल सकते हैं, कोई चार्ज नहीं है, ब्रोकरेज नहीं है, कोई कमीशन नहीं है और खाता खोलना बहुत ही सुविधाजनक और पेपरलेस है। सबसे अच्छी बात यह है कि पूरी परफॉर्मेंस इत्यादि सब कुछ सामने दिखता है। और साथ ही देखिए, Fractional शेयर्स जिनका जिक्र अभी मैंने आपसे किया था, Fractional शेयर्स खरीदने की भी सुविधा इस ऐप में मौजूद है। तो INDmoney app की भी सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन में मैंने दी हुई है, आप वहां से हासिल कर सकते हैं। तो देखिए, यूएस मार्केट में निवेश करने से आपके लिए खुल जाते हैं अवसर Tesla, Netflix, McDonald's, Google, Amazon जैसी कंपनियों में निवेश करने के। लेकिन उनके अलावा कई सारे ऐसे टेक्नोलॉजी लीडर्स हैं जो कि केवल यूएस मार्केट्स में ही लिस्टेड हैं। मसलन देखिए, कंपनी है निविडिया, जिसका ग्राफिक कार्ड आपने पक्का इस्तेमाल किया होगा।
देखिए, अब इस तरह की कंपनी भारत में लिस्टेड नहीं है। तो देखिए, अगर आप चाहते हैं कि इस टेक्नोलॉजी का आप हिस्सा बने और इसमें निवेश करें और चार्ट मान लीजिए बहुत अच्छा है, तो ये अवसर आपको तभी मिलेगा जब आप यूएस मार्केट में निवेश करेंगे। तो ऐसी कई सारी जबरदस्त कंपनियां यूएस मार्केट में लिस्टेड हैं। जैसे देखिए, गेमिंग के कारोबार से जुड़ी कुछ बहुत बड़ी कंपनियां हैं जिनके गेम्स हम सब ने खेले हैं। इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स यूएस मार्केट की एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसके कई सारे गेम्स हैं, सिम्स हैं, फीफा है, एनएफएल है, इस तरह के कई सारे वीडियो गेम्स हैं। और इसके अलावा देखिए, बायोटेक की कुछ जबरदस्त कंपनियां हैं, कुछ शानदार फार्मा कंपनियां हैं। जैसे देखिए, एक वर्टेक्स फार्मा करके कंपनी है जिसके पास सिस्टिक फिब्रोसिस नाम की बीमारी की दवाइयां हैं, उसी की दवाइयां बनाती है ये कंपनी। तो देखिए, इस तरह के यूनिक और cutting edge companies US markets में लिस्टेड हैं। तो अगर आपके पास एक भारतीय कंपनियों का portfolio है तो उसमें आप कुछ ना कुछ डाइवर्सिफिकेशन जरूर चाहेंगे और आप चाहेंगे कि सारा पैसा एक ही अर्थव्यवस्था में, एक ही बाजार में आपका न लगे। और इसी उद्देश्य से कई सारे निवेशक यूएस मार्केट्स में धीरे-धीरे करके निवेश करना शुरू करेंगे। तो देखिए, ये बात तय है कि यूएस में बड़ी अपॉर्चुनिटीज हैं, फिर चाहे आप सीधे तौर पर उसका फायदा उठाएं या इनडायरेक्टली वहां के चार्ट्स देखकर अपने बाजार के कुछ अच्छे शेयर्स चुनें। तो, तो देखिए, बहुत ही जरूरी है कि हर भारतीय ट्रेडर, हर सफल निवेशक अपनी अप्रोच ग्लोबल रखे, अपने दायरे को केवल भारत तक सीमित नहीं रखना है, पूरे विश्व के बाजारों को देखते रहना है और विशेष रूप से यूएस मार्केट के चार्ट्स को बहुत क्लोजली मॉनिटर करना है। देखिए, हो सकता है कि मेरी ये बात आपको आज हास्यास्पद लगे, लेकिन आने वाले दशक में, आने वाले 10-15 सालों में भारतीय ट्रेडर्स यूएस मार्केट में अपना सिक्का जमाएंगे, जबरदस्त पैसा कमाएंगे, ये बात लगभग तय है। और आपको भी एक ग्लोबल वर्ल्ड व्यू लेना चाहिए। तो देखिए, अगर आज का वीडियो देख लेने के बाद शाम को अगर आप कुछ यूएस मार्केट के चार्ट्स देख लेते हैं तो मेरा प्रयास सफल हो जाएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद मेरी बात को सुनने के लिए। तुरंत प्रभाव से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।